और आज हम एक बेहतरीन सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसमें कि आप बहुत ही कंफ्यूज होते हो। कंप्लेन्स हर स्टूडेंट की लगभग होती है कि सर animal kingdom कैसे याद करें या बहुत रटने वाला लगता है। तो इसको सुनने के लिए हमें पहले समझना पड़ेगा क्लासिफिकेशन के बारे में या ऑर्गेनिज्म के बारे में समझना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए हमने बोल दिया किसी ऑर्गेनिज्म को कि ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो किसी सेल में वो कंट्रोलिंग सेंटर कैसे एब्सेंट हो सकता है। हम बोलते हैं कि न्यूक्लियस जो होता है जेनेटिक इंफॉर्मेशन को क्या करता है, गैदर करता है, रखता है अपने पास, ताकि नेक्स्ट जनरेशन में सेम जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर सके कि भैया हम animals के बारे में जानते हैं, एनिमल तो eukaryotic होता है, multicellular होता है, इसके पास सेल वॉल नहीं पाया जाता और ये फोटोसिंथेसिस यानी ये heterotrophic होता है, फोटोसिंथेसिस नहीं परफॉर्म करता। multicellular जो एनिमल है उसको बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से चार तरीके से डिवाइड किया गया है, on the basis of cellular grade of body organisation, tissue grade of body organisation, organ grade and organ system grade. कि हमारे यहाँ सर्कुलेटरी सिस्टम दो प्रकार का होता है, ओपन टाइप का और क्लोज टाइप का। जैसे मान लीजिए कि हम बोल रहे हैं एक्टोडर्म की सेल्स है, तो इन डेफिनेट सी बात है इन फ्यूचर वो कोई अंग बनाएगी, ऑर्गन बनाएगी, तो हम उसी अकॉर्डिंगली बोलते हैं कि एक्टोडर्मल इन ओरिजिन है या मीजोडर्मल इन ओरिजिन है या एंडोडर्मल इन ओरिजिन है। तो ये ऐसा सॉलिड रॉड शेप का स्ट्रक्चर जो मीजोडर्म से बना है और बॉडी के डॉर्सल सरफेस पे है, तो हम उसे नाम दे रहे हैं नोटोकॉर्ड। अगर नोटोकॉर्ड है तो हम बोलते हैं एक Chordata है, अगर नोटोकॉर्ड नहीं है तो हम बोलते हैं नॉन Chordata है। हेलो रॉक स्टार्स, तो क्या हालचाल, पढ़ाई आपकी अच्छी चल रही है और चलती रहनी चाहिए। तो स्वागत है आपका Infinity Learn by Shri Chaitanya. और आज हम एक बेहतरीन सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसमें कि आप बहुत ही कंफ्यूज होते हो, बहुत कंफ्यूज होते हो कि सर जी बहुत रटना होता है, बहुत सारा समझ में नहीं आता है, कैसे याद करें। ये तमाम कंप्लेन्स हर स्टूडेंट की लगभग होती है कि सर animal kingdom कैसे याद करें या बहुत रटने वाला लगता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, animal kingdom बहुत ही आसान है। बस आपको सही तरीके से पढ़ने का जो अगर मिल जाए आपको कि कैसे सही तरीके से पढ़ें, तो animal kingdom उतना ही आसान है जितना बाकी के चैप्टर्स है। तो चलिए देखते हैं कि हम कैसे बोल रहे हैं कि इतना आसान है, या पढ़ते समय आपको किन बातों पे फोकस अगर करेंगे तो आपको animal kingdom भी सारे जो चैप्टर्स हैं उसकी तरह से आसान लगने लगेगा। जो आपके दिमाग में मिथ बना हुआ है कि भैया ये बहुत रटने वाला चैप्टर है, उसे कैसे सही तरीके से समझ के हम सॉल्व कर पाए। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम animal kingdom के बारे में। और animal kingdom को हम तीन लेक्चर्स में डिवाइड करके पढ़ेंगे, क्योंकि सारे बच्चों की ये कंप्लेन है कि भैया बहुत समझ में नहीं आता, इसलिए उनको समझाने के पर्पज से तीन लेक्चर लिया गया है, ताकि एक बार तीन लेक्चर पढ़ें और animal kingdom से जो आपकी कंप्लेन्स हैं वो दूर हो जाए। तो animal kingdom है क्या, पहले तो हम ये जानने का प्रयास करें कि animal kingdom हम बोल रहे हैं तो क्या कहना चाह रहे हैं। तो इसको सुनने के लिए हमें पहले समझना पड़ेगा क्लासिफिकेशन के बारे में या ऑर्गेनिज्म के बारे में समझना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए हमने बोल दिया किसी ऑर्गेनिज्म को कि ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में बहुत सारी चीजें हैं, plants है, फंगस है, तमाम चीजें हैं। तो हमें कैसे पता चलेगा कि एनिमल क्यों उनसे अलग है? अलग-अलग साइंटिस्टों ने अलग-अलग अपने अप्रोच लगाए इसी बात को जस्टिफाई करने के लिए कि हम ऑर्गेनिज्म को कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। लेकिन सबसे बेस्ट जो क्लासिफिकेशन का मेथड था and that was proposed by R H Whittaker. R H Whittaker साहब ने अगर उस बात को समझ गए आर एच विटेकर साहब की, तो क्लासिफिकेशन आपको बहुत इजी लगने लगेगा, जो कि यहाँ पे तो नहीं, animal kingdom में तो नहीं डिस्कस किया गया है, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म में जरूर डिस्कस किया गया उसके बारे में। तो पहले हम ऑर्गेनिज्म को समझेंगे। तो आर एच विटेकर साहब ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन प्रपोज किया था। क्या प्रपोज किया था? Five kingdom classification. इन्होंने जो भी ऑर्गेनिज्म है, जो भी ऑर्गेनिज्म है उनको वेरियस बेसिक्स पे क्या किया था, क्लासीफाई किया था। इनके बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से, इनके सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से, इनके मोड ऑफ न्यूट्रिशन के हिसाब से, रिप्रोडक्शन के हिसाब से वेरियस बेसिक्स पे क्या किया, ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया। आर एच विटेकर साहब ने बताया कि भैया अगर ऑर्गेनिज्म को देखें तो उनके सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से अगर हम बात करें तो ऑर्गेनिज्म बेसिकली दो प्रकार के होते हैं। एक को हम बोलते हैं प्रोकैरियोट, प्रोकैरियोट, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, और दूसरे को बोलते हैं क्या, यूकैरियोट। प्रोकैरियोट और यूकैरियोट्स होते हैं किसके बेसिस पे? On the basis of their cellular organisation, कि जो भी सेल्स हैं, जो भी ऑर्गेनिज्म है, हम बोलते हैं कि cell, uh, cell is the structural and functional unit of life. तो जो भी सेल है उस सेल का ऑर्गेनाइजेशन कैसे है उसके हिसाब से दो पार्ट में डिवाइड किया था ऑर्गेनिज्म को, किसने? आर एच विटेकर ने। पहले हम समझेंगे कि प्रोकैरियोट क्या होता है और फिर समझेंगे यूकैरियोट क्या होता है। प्रोकैरियोट दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, pro and karyon. Pro denotes for primitive, पहले हम समझ लेंगे pro denotes for primitive. Pro primitive को डिनोट करता है, वो प्रिमिटिव मतलब होता है पुराना, ठीक है। यानी इनके पास, हमारे कहने का मतलब है कि जो प्रोकैरियोट होते हैं उनके पास पुराने टाइप का न्यूक्लियस होता है, जबकि कई जगह कई बार पढ़ा होगा आपने कि इनके पास न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। लेकिन न्यूक्लियस हम क्यों बोलेंगे कि एब्सेंट है, जबकि हम बोला करते हैं कि nucleus is the controlling centre of cell. Nucleus cell का कंट्रोलिंग सेंटर होता है, तो किसी सेल में वो कंट्रोलिंग सेंटर कैसे एब्सेंट हो सकता है? हम बोलते हैं कि न्यूक्लियस जो होता है जेनेटिक इंफॉर्मेशन को क्या करता है, गैदर करता है, रखता है अपने पास, ताकि नेक्स्ट जनरेशन में सेम जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर सके। तो हम कैसे बोलेंगे कि इनके पास न्यूक्लियस नहीं है?
क्योंकि जब इनका नेक्स्ट जनरेशन आता है तभी तो ये सेम काइंड के ऑर्गेनिज्म बनाते हैं। यानी कुल मिला जुला के जो न्यूक्लियस में पाई जाने वाली चीजें हैं इसके पास है, तो हम क्यों बोल रहे हैं कि इनके पास न्यूक्लियस नहीं है? तो हम बोलते हैं कि इनके पास प्रिमिटिव टाइप का न्यूक्लियस है। Pro means primitive, pro means primitive, primitive type का न्यूक्लियस है। जरा इस बात को गौर फरमाइएगा कि अगर मान लीजिए हम बोले एक सेल है, यहाँ समझने का प्रयास करिएगा, सेल है तो हम जनरली क्या बनाते हैं, यहाँ पे एक न्यूक्लियस बना लेते हैं और हम बताते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियर मटेरियल ऐसे पड़ा हुआ है, और जो न्यूक्लियस है इसे ही हम बोल रहे होते हैं क्या, controlling centre of this cell. अब मान लीजिए कि कुछ ऐसा हो अगर कि जो न्यूक्लियस है इसके पास मेम्ब्रेन ना होता, इन न्यूक्लियस के पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ना होता, तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर पाए जाने वाले सारे जो कंपोनेंट होते वो क्या होते, सेल साइटोप्लाज्म में ही डिफ्यूज होते, और इस कंडीशन में आप इस काबिल नहीं होते कि बता पाते कि इस सेल का न्यूक्लियस क्या है। या we can say that in lack of nuclear membrane we are not able to define where the nucleus is, and that kind of nucleus is known as prokaryote या prokaryon. Is that clear? Okay, ये बात क्लियर है। मींस ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं था उसको क्या किया गया, उसको रखा गया प्रोकैरियोट्स में। और यूकैरियोट कहने का मतलब कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है। वेल डिफाइंड हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि उसकी एक ऑरिजिन है, क्योंकि उसकी एक बाउंड्री है, और ये बाउंड्री क्यों है, क्योंकि उसका एक मेम्ब्रेन है। यानी यहाँ पे जो न्यूक्लियस पाया जाता था वहाँ मेम्ब्रेन नहीं होता था, मेम्ब्रेन ना हो पाने की वजह से प्रॉपर कंपार्टमेंट नहीं बन पाता था, जिसकी वजह से हम बोलते थे कि भैया यहाँ न्यूक्लियस तो हमें दिखाई ही नहीं दे रहा है, तो हम बोलते थे न्यूक्लियस एब्सेंट है। न्यूक्लियस एब्सेंट नहीं होता, in lack of nuclear membrane जो न्यूक्लियर मटेरियल होता है वो डिफ्यूज होता है inside the cytoplasm, and that kind of, that kind of cell is known as prokaryote because they having primitive type of nucleus. फिर हम बात करेंगे यूकैरियोट। You means होता है ट्रू, यानी ट्रू टाइप का न्यूक्लियस किसके पास पाया जाता है, you means true, यानी हैविंग वेल डिफाइंड न्यूक्लियस। इस न्यूक्लियस के आधार पे ऑर्गेनिज्म को दो हिस्सों में बांट दिया किसने, हमारे आर एच विटेकर साहब ने। फिर क्या किया इन्होंने, ट्रू टाइप का न्यूक्लियस था, अच्छी बात है। फिर बताया कि जो प्रोकैरियोट होते हैं, जो प्रोकैरियोट होते हैं वो ऑलवेज यूनिसेलुलर होते हैं, मींस सिंगल सेल के बने होते हैं। किसके बने होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। प्रोकैरियोट ऑलवेज यूनिसेलुलर होते हैं, और इसको आर एच विटेकर साहब ने एक अलग किंगडम में ऐसे ऑर्गेनिज्म को रखा और किंगडम को नाम दिया क्या, बोला प्रोटिस्ट, इनको नाम दिया क्या, मोनेरा। क्या बोला, किंगडम मोनेरा बोला।
यानी यहाँ पे जो मोनेरा में हम पढ़ेंगे उन्हीं ऑर्गेनिज्म के बारे में पढ़ेंगे, या उनके बारे में इतनी बात पता चल गई कि मोनेरा में पाए जाने वाले जो ऑर्गेनिज्म है मोनेरा किंगडम में, वो यूनिसेलुलर यानी सिंगल सेल के बने होते हैं, प्लस उनके पास जो भी सिंगल सेल है उसमें वेल डिफाइंड सेल ऑर्गेनेलेज नहीं पाई जाते। फिर हम बात करें यूकैरियोट की, तो यूकैरियोट की जब हम बात करेंगे तो हमने बताया कि यूकैरियोट जो होते हैं ये यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और multicellular भी हो सकते हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा, यहां से आपका चार्ट जो होगा आसान हो जाएगा। यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और multicellular भी होते हैं। क्लियर है? यूनिसेलुलर हो सकते हैं और multicellular भी हो सकते हैं। तो जो भी यूकैरियोट यूनिसेलुलर होता है यानी सिंगल सेल का बना हुआ होता है, लेकिन सिंगल सेल में ही सेल ऑर्गेनेलेज वेल डिफाइंड होती हैं, उनको इन्होंने अलग किसमें रखा? किंगडम में रखा, और किंगडम को नाम दिया क्या? प्रोटिस्टा। क्या नाम दिया? प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा नाम दिया इसे। फिर बात आई किसकी? multicellular की। चलो भैया, made up of more than one cells, तो हम multicellular बोलने लगे। तो मल्टी सेलुलरिटी की तरफ जब हम बढ़ते हैं, तो इन्होंने मल्टी सेलुलरिटी में क्या बोला कि multicellular हैं but on the basis of presence and absence of cell wall. किसके बेसिस पे? सेल वॉल के एब्सेंस पे। अगर सेल वॉल प्रेजेंट है या सेल वॉल एब्सेंट है, बहुत ध्यान से समझिएगा, सेल वॉल के बेसिस पे। तो सेल वॉल के बेसिस पे इन्होंने क्लासिफाई किया कि सेल वॉल प्रेजेंट है या एब्सेंट है। तो जहां सेल वॉल प्रेजेंट था या जहां सेल वॉल एब्सेंट था उसको एक किंगडम में रखा जिसका नाम दिया Animalia. क्या नाम दिया? Animalia. यहां पे हमने क्या किया? Animalia किंगडम लिख दिया। फिर दूसरी बात आई कि जिनके पास सेल वॉल प्रेजेंट था, अब सेल वॉल जिनके पास प्रेजेंट था उनके पास भी दो कहानी थी कि फोटोसिंथेसिस होता है कि नहीं। फोटोसिंथेसिस के आधार पे, यानी फोटोसिंथेसिस जहां होता होगा उन्हें ऑटोट्रॉप बोलेंगे और जहां नहीं होता होगा उन्हें हम हेटेरोट्रॉप बोलेंगे, यानी ये अपना खाना खुद नहीं बनाते। सेल वॉल था तो हमने देखा कि भैया फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं कि नहीं, अगर करते हैं तो उनको रखा गया प्लांटी में। किसमें रखा गया? प्लांटी में, किंगडम प्लांटी। और अगर फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं तो उनको इन्होंने रखा फंगिस में।
और इस तरह से आर एच विटेकर साहब ने पूरे ऑर्गेनिज्म को पांच किंगडम में क्लासिफाई किया और इसी को हम फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन बोलते हैं। लेकिन जो हमारा चैप्टर है वो हमारा पार्ट जो है वो डील करने का है किसके साथ, Animalia के साथ। बेसिकली इस चैप्टर में हमें Animalia के बारे में पढ़ना है। अब Animalia के बारे में पढ़ना है तो इस ग्राफ से यानी आर एच विटेकर साहब के ग्राफ के हिसाब से अगर हम बात करें तो Animalia के बारे में हमें दो तीन इंफॉर्मेशन इस चार्ट से मिल रहा है। इंफॉर्मेशन क्या है कि अगर हम Animalia की बात करें कि Animalia के बारे में हमें इस ग्राफ से क्या मिला, तो Animalia के बारे में हमें दो तीन बातें पता चली कि भैया Animalia जो ग्रुप है या जो किंगडम है वो यूकैरियोट होता है, यूकैरियोट होता है। दूसरी बात क्या पता चली, multicellular होता है, multicellular होता है। तीसरी बात क्या पता चली, तीसरी बात पता चली कि सेल वॉल एब्सेंट होता है। और चौथी बात क्या पता चली कि ये heterotrophic इन न्यूट्रिशन होते हैं, यानी अपना खाना खुद नहीं बनाते। अभी इस चार्ट से हमें इतनी चीजों के बारे में बेसिकली पता चल पा रहा है। अब हमारे चैप्टर का नाम है animal kingdom. तो क्या इतनी बातें अगर हम बोल दें कि भैया हम animals के बारे में जानते हैं, एनिमल तो eukaryotic होता है, multicellular होता है, इसके पास सेल वॉल नहीं पाया जाता और ये फोटोसिंथेसिस यानी ये heterotrophic होता है, फोटोसिंथेसिस नहीं परफॉर्म करता। तो क्या सारे animals के स्पेशल फीचर्स के बारे में हमें पता चल गया? क्या हमने डिफरेंशिएट कर लिया कि डॉगी कैसा है, एनिमल कैसा है या ह्यूमन कैसा है, हॉर्स कैसा है, डिफरेंशिएट कर पाए? नहीं, हमें एग्जैक्ट जानकारी नहीं मिल पाई, हमें कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक पता चला, हमें कुछ बेसिक बातें पता चली हैं। ये जस्ट वैसे ही है जैसे कि किसी खुले लेटर पे अगर हम लिख दें पीयूष, ये जस्ट वैसा ही है कि किसी खुले लेटर पे हमने लिख दिया क्या, पीयूष लिख दिया। तो क्या ये इंफॉर्मेशन सफिशिएंट है कि जिस भी पीयूष के लिए हमने लिखा है वो लेटर उस पीयूष तक पहुंच जाए? We have to be some specific about the Piyush. Like हम क्या कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऐड कर दें जो कॉमन हो, एंड that is doctor. थोड़ा सा और ऐड कर दें, that is Tiwari. थोड़ा सा और ऐड कर दें तो हम बोल देंगे इंडिया। थोड़ा सा और ऐड कर दें तो हम बोल सकते हैं यूपी। थोड़ा सा और ऐड कर दें तो हम बोल सकते हैं लखनऊ। और जैसे जैसे हम ऐड करते जाएंगे स्पेशल फीचर, वैसे वैसे प्रोबेबिलिटी बढ़ती चली जाएगी कि ये लेटर हमारे पास पहुंच जाए।
क्लियर है? तो जैसे ही हमने animal kingdom बोला, तो animal kingdom बोलने का मतलब हमें तीन ही चार बात समझ में आई। तो अब हम करते क्या है, फर्दर animal kingdom को कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस के हिसाब से, यानी more common to less common की ओर मूव करते हैं और क्लासिफाई करते हैं just to know about each and every animals, ताकि हम सारे animals के बारे में पूरा तो नहीं लेकिन कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक फीचर तो जान पाए कि क्या होता है उनमें, क्या नहीं होता है। इन तमाम बातों को हम डिस्कस तो कर पाए। इसके लिए जरूरत पड़ी कि भैया किंगडम Animalia को फर्दर क्लासिफाई किया जाए, क्योंकि ये चार बातें सफिशिएंट नहीं है just to define an animal कि एक एनिमल multicellular होता है, यूकैरियोट होता है, heterotrophic इन न्यूट्रिशन होता है और सेल वॉल एब्सेंट होता है। This information is not sufficient to define each and every animal. That's why जरूरत पड़ी कि इसे और हम क्लासिफाई करें on the basis of various features from most common to the least common. Clear है? यस या नो? ओके, जब क्लियर है हमारी बात तो पहले हम चलते हैं। तो हमारी जरूरत क्यों पड़ी पहले हम ये बात जान लिए, फिर हमारे जरूरत पड़ी तो हम तो देख रहे हैं बहुत सारे animals की बात हो रही है, यहाँ तो बहुत सारे एनिमल पड़े हुए हैं, हमको इनके बारे में तो बस दो ही तीन बातें पता है कि भैया ये multicellular है, eukaryotic है, इनके पास फोटोसिंथेसिस करने का औजार नहीं होता और सेल वॉल भी इनके पास नहीं पाई जाती, लेकिन वेरिएशन अभी इसी पे कितना दिखाई दे रहा है। तो जो बेसिक बातें हमें पता चली तो क्या है कि animals are multicellular heterotrophic organism without cell wall and chlorophyll. Is this information is sufficient to know about each and every animal? नहीं, इंफॉर्मेशन सफिशिएंट नहीं है just to know about each and every animal. पूरा नहीं तो कुछ भी जानने के लिए सफिशिएंट नहीं है। तो हमें जरूरत पड़ी, हमें जरूरत पड़ी कि हम थोड़ा इनके बारे में और जानें कि इतने animals अगर हम बोल रहे हैं और इतने सारे डाइवर्सिफिकेशन है, इतने सारे animals हमें दिखाई देते हैं, तो उनके थोड़ा ज्यादा करेक्ट, ज्यादा कैरेक्टरिस्टिक से लेस कैरेक्टरिस्टिक, यानी कुछ तो कैरेक्टर्स हम जान लें। तो नीड पड़ी फर्दर क्लासिफिकेशन की। हम बॉटनी पढ़ रहे होते तो हम प्लांट को क्लासिफाई कर रहे होते, हम माइकोलॉजी पढ़ रहे होते तो डेफिनेट सी बात है फंगस को क्लासिफाई करते। जब हम मोनेरा पढ़ रहे होते तो हम मोनेरा को भी फर्दर क्लासिफाई करते from most common character to the least common character. तो हमने animal kingdom को जूलॉजी में हमने क्या किया, animal kingdom को क्लासिफाई किया और आपको पता चल गया होगा कि नीड क्या थी क्लासिफाई करने की। अब क्लासिफिकेशन के बहुत सारे बेसिक्स थे। क्लासिफिकेशन के बेसिक्स के बारे में बात करें कि हमने अपने या अपने सिलेबस के अकॉर्डिंगली बात करें, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंगली बात करें, तो हमारे बुक में कुछ बेसिक्स बनाए गए हैं जिनके बेसिक्स पे क्लासिफाई किया गया है ऑर्गेनिज्म को। तो पहले उन बेसिक्स की बात कर लें कि कौन-कौन सी चीजें बेसिक्स में रखें। तो हम एक हेडिंग डाल लें बेसिक्स ऑफ क्लासिफिकेशन या बेसिस of classification of animals. हमारे यहाँ animals को क्लासिफाई करने का बेसिस क्या है, हमने किन किन बेसिस पे एनिमल को क्लासिफाई किया गया, ठीक है। इस बेसिस की बात करें तो हमारे यहाँ वेरियस बेसिक्स थे, जैसे कि body organisation, on the basis of body organisation, on the basis of body organisation. फिर कौन सा बेसिक्स था? On the basis of involvement of germ layer, on the basis of germ layer, on the basis of basis of digestive tube, on the basis of body segmentation, on the basis of symmetry, on the basis of circulatory system, on the basis of notochord, और भी बहुत सारे बेसिक्स थे जिनके बेसिस पे हमने क्या किया, एनिमल को थोड़ा और from more common to the least common characteristic की तरफ क्लासिफाई करने का प्रयास किए। तो इसी सीरीज में चलें तो हम एक एक चीज करके डिफाइन करते जाए। जैसे मान लीजिए पहला हम देखें कि on the basis of body organisation, यानी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन हम multicellular बोल रहे हैं, अच्छी बात है, हम multicellular बोल रहे हैं, बस इंफॉर्मेशन इतनी मिल रही है कि made up of more than one kind of cells या वन सेल्स। तो ये जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है किस तरह का होता है मल्टीसेलुलरिटी में? तो अगर हम बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से बात करेंगे तो हमारे यहाँ चार तरह के बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पाए जाएंगे animals में। कौन कौन से भैया? तो पहला होगा cellular grade of body organisation.
दूसरा होगा हमारे यहाँ tissue grade of body organisation, तीसरा होगा organ grade of body organisation और चौथा पाया जाता है organ system grade of body organisation. इन चार तरह के बॉडी ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र है आपके यहाँ। पहला यानी multicellular होते हुए भी कि सेल जो है यूनाइट नहीं हुए, सेल जो है यूनाइट नहीं हुए हैं, एग्रीगेट नहीं हुए हैं, वो लूजली अरेंज्ड हैं, तो हम बोलते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म को cellular grade of body organisation पाया जाता है। जहां पे सेल्स ऑर्गेनाइज होके टिश्यू बना लेती हैं, वहां पे हम बोलते हैं tissue grade of body organisation पाया जाता है। जहां पे टिश्यूज ऑर्गेनाइज होके ऑर्गन बना लेती हैं, हम बोलते हैं कि organ grade of body organisation पाया जाता है। और जहां पे ऑर्गन ऑर्गेनाइज होके ऑर्गन सिस्टम बना लेते हैं, वहां पे हम बोलते हैं क्या कि organ system grade of body organisation पाया जाता है। तो <clears throat> multicellular जो एनिमल है उसको बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से चार तरीके से डिवाइड किया गया है, on the basis of cellular grade of body organisation, tissue grade of body organisation, organ grade and organ system grade. थोड़ा समझेंगे इसके बारे में। जैसे मान लीजिए हम बोले cellular grade of body organisation, जब हम cellular grade of body organisation बोल रहे हैं, means cells are not aggregated to form tissue, cells are loosely arranged. तो हम देखेंगे cells are arranged as loose cells aggregate. अच्छा, जहां पे ऐसा cellular grade of body organisation पाया जाता है, वहां का एक कॉमन फीचर होता है। Cellular grade of body organisation की बात करें अगर, तो वहां पे एक कॉमन कैरेक्टर पाया जाता है। जैसे यहां पे हम डिफाइन करें कि cellular grade of body organisation, cells are loosely arranged, loosely arranged cells. चलिए इतनी बात तो पता चल गई, तो इसलिए हम सेलुलर ग्रेड बोल रहे हैं। लेकिन इनका एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। ये जो cellular grade of body organisation जिन भी ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है, वो शो करते हैं very primitive kind of power of regeneration. अब यही बात है, shows primitive type of power of regeneration, power of regeneration. Regeneration मतलब क्या होता है? कोई भी ऐसी कैपेबिलिटी किसी भी ऑर्गेनिज्म की जिसकी वजह से वो अपने खोए हुए हिस्से को फिर से बना सके या पा सके, उसे हम कहते हैं रीजनरेशन। यहां प्रिमिटिव टाइप का पाया जाता है। तो हम देखते हैं कि जहां पे cellular grade of body organisation पाया जाता है, चूंकि हम multicellular है और सेल्स लूजली अरेंज्ड हैं, तो यहां एक चीज दिखाई देती है कि सेल्स आर इंटरकन्वर्टिबल, इंटरकन्वर्टेबल।
यानी एक सेल की एक कैपेबिलिटी होती है कि दूसरे सेल में कन्वर्ट हो जाए, इसलिए ऐसे रीजनरेशन को हम बोलते हैं primitive type of power of regeneration. अगर हम एग्जांपल लें कि कहां पे हमारे यहाँ cellular grade of body organisation पाया जाता है, तो हमारे यहाँ phylum Porifera देखेंगे। जब हम phylum Porifera, Porifera के जो मेंबर्स होते हैं वो क्या शो करते हैं? वो शो करते हैं cellular grade of body organisation. यानी सेल्स Porifera में क्या होंगे? सेल्स लूजली अरेंज्ड होंगे। फिर हमारे यहाँ आता है दूसरा, and that is tissue grade of body organisation. Tissue grade of body organisation. जब हम tissue grade of body organisation की बात करेंगे तो हम बोलते हैं cells are aggregated to form tissue. Cells यहां एग्रीगेट हो गई हैं और टिश्यू बनाती। अब टिश्यू किसे कहते हैं? Tissues are the group of cells which performs a common function, not the same. Tissues are the group of cells which performs a common function which may or may not structurally same but same in origin. Tissue या ऊतक हम ऐसे सेल्स के समूह को कहेंगे, ऐसे सेल्स के ग्रुप को कहेंगे जो हो सकता हो कि फंक्शन में सेम ना हो, लेकिन उनका प्रॉपर या कंबाइंड फंक्शन किसी एक पर्टिकुलर फंक्शन को अंजाम दे रहा होगा। ठीक है, जैसे हमारे यहाँ रिस्पिरेटरी सिस्टम ही पढ़ते हैं तो हमारे यहाँ बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, ट्रेकिया हो गई, ब्रोंकाई हो गए, ब्रोंकियोल्स हो गया, एल्वोलाई हो गया। हम बोलते हैं गैसियस एक्सचेंज एल्वोलाई में होता है, लेकिन हमारे यहाँ सिलिएटेड एपिथेलियम भी तो पाई जाती है जो डस्ट पार्टिकल को ट्रैप करता है। यहाँ नाक से लेके एल्वोलाई तक सारी पार्ट जो है हमारे यहाँ गैसियस एक्सचेंज में इन्वॉल्वमेंट नहीं कर रहे हैं, इन्वॉल्व नहीं हो रहे। इनका फंक्शन अलग अलग है, लेकिन कंबाइंड फंक्शन क्या है कि हम रिस्पिरेशन परफॉर्म कर रहे हैं। अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को ही देखें तो क्या हर पार्ट में सेम फंक्शन हो रहा होता है? नहीं, लेकिन कंबाइंड फंक्शन क्या है कि डाइजेशन हम करेंगे। तो cells are, tissues are the group of cells which performs a common function which may or may not structurally same but same in origin. तो यहां सेल्स एग्रीगेट होकर टिश्यू बना लेती हैं, और जहां पे भी टिश्यू बनाई जाती है, टिश्यू पाई जाती है, हम बोलते हैं कि डिवीजन ऑफ लेबर पाया जाता है। डिवीजन ऑफ लेबर पाया जाता है, यानी यहां पे डिवीजन ऑफ लेबर यानी काम का बंटवारा, और जब भी डिवीजन ऑफ लेबर होता है तो वर्किंग एफिशिएंसी बढ़ जाती है। एग्जाम्पल की बात करेंगे कि tissue grade of body organisation कहां पाया जाता है, तो यहां एग्जाम्पल में आएगा phylum सिलेंट्रेटा और phylum टीनोफोरा। टीनोफोरा, ये दो जो phylum है ये tissue grade of body organisation के पास होता है। नेक्स्ट हमारे पास आएगा organ grade of body organisation. Organ grade of body organisation. Organ grade of body organisation की जब हम बात करेंगे, यानी टिश्यू ने ऑर्गेनाइज होके क्या बना लिया है, ऑर्गन बना लिया है। टिश्यू ने ऑर्गेनाइज होके क्या बना लिया भैया, ऑर्गन। और इसका एग्जाम्पल जब हम पढ़ते हैं तो हम बोलते हैं Platyhelminthes, Platyhelminthes, Platyhelminthes में organ grade of body organisation पाया जाता है। फिर हम बात करें organ system grade, organ system grade यानी ये बहुत सारे ऑर्गन मिलके किसी पर्टिकुलर फंक्शन को अंजाम दे रहे हैं, तो हम बोलते हैं organ system grade of body organisation है। अब organ system grade of body organisation का जिक्र करेंगे, organ system grade of body organisation का जिक्र करेंगे तो यहाँ organ system grade of body organisation कहां पाया जाता है, phylum Aschelminthes up to phylum Chordata. Phylum Aschelminthes से लेके और Chordata तक के जो मेंबर्स होते हैं वहां organ system grade of body organisation पाया जाता है। Organ system grade of body organisation वहां पाया जाता है। चलिए आगे की बात कर लें, organ system grade of body organisation पाया गया, दैट्स गुड, अच्छी बात है। फिर अब अगर आगे बात करें तो हमने देख लिया लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से organ system of different animals so complexity for example. अब हम बात करेंगे यहाँ लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से हम बात कर रहे थे, तो यहाँ हम देखेंगे सेलुलर ग्रेड हो गया, टिश्यू ग्रेड हो गया, ऑर्गन ग्रेड हो गया, ऑर्गन सिस्टम ग्रेड हो गया। यहाँ डेफिनेशन लिखा हुआ है, यहाँ ऑर्गन में लिखा हुआ है कि cells are loosely arranged and form, मतलब लूजली अरेंज होते हैं। जैसे एग्जांपल हम देते हैं Porifera, ठीक है, Porifera एग्जांपल है Porifera. ये जो नीचे लिखा हुआ वो लाइन क्या है, इसे अभी यहीं पे डिलीट कर दिया जाए, इसे अभी यहीं पे डिलीट कर दिया जाए, नहीं तो कंफ्यूज होंगे। ये लाइंस नहीं है। Phylum Porifera में क्या पाया जाता है, cellular grade of body organisation पाया जाता है। Phylum Porifera में cellular grade of body organisation पाया जाता है। चलिए अच्छी बात है, इसको हमने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। इस बात को हमने क्या कर दिया भैया, डिलीट कर दिया। फिर हम बात करेंगे कि टिश्यू ग्रेड कहां पाया जाता है, तो टिश्यू ग्रेड हमारे यहां पाया जाता है निडेरियंस में और टीनोफोर्स में। हम बात करेंगे अगर कि ऑर्गन लेवल कहां पाया जाता है तो हम बोलते हैं Platyhelminthes, हायर animals नहीं, Platyhelminthes में पाया जाता है भैया। टाइप करने वाले भैया ने मिस्टेक कर दिया होगा। कहां पाया जाता है, Platyhelminthes में पाया जाता है। एग्जाम्पल यहां लिख लेंगे क्या, Platyhelminthes. क्या लिख लेंगे भैया, Platyhelminthes.
Platyhelminthes. और ऑर्गन सिस्टम की बात करेंगे तो हम ऑर्गन सिस्टम ग्रेड में पाए जाते हैं एस्केहेलमिन्थीस से लेके और Chordata तक। ये तो बात हो गई हमारे यहाँ किसका, सेलुलर या बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से। अब ऑर्गन का जिक्र हो ही रहा है तो हम जिक्र कर लेते हैं किसका, ऑर्गन का जिक्र हो ही रहा है तो हम जिक्र इसका भी कर लेंगे। जैसे organ system of different animals so complexity, organ system है, हम बोल रहे हैं कि various organs are united together to form, या जब किसी फंक्शन को अंजाम देने के लिए एक से अधिक अंग पार्टिसिपेट करें तो सिस्टम बनाते हैं, तो हम वहां पे बोलते हैं कि वहां ऑर्गन सिस्टम ग्रेड पाया जाता है। उसी में एक सिस्टम है डाइजेस्टिव ट्यूब के हिसाब से कि जहां पे ऑर्गन सिस्टम है, पहली बात तो डाइजेस्टिव ट्यूब का हम जिक्र वहीं करेंगे जहां पे ऑर्गन बन चुका होगा, क्योंकि जहां सेल और टिश्यू होगा वहां तो ट्यूब या कोई अंग होगा ही नहीं, कोई ऑर्गन होगा ही नहीं, तो वहां पे जिक्र करना भी बेकार है। यानी डाइजेस्टिव ट्यूब का जब भी जिक्र हो तो Porifera, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा को दूर रखे रहिए, इनको रटने की जरूरत क्या है। आपका कॉमन सेंस है कि इनके यहाँ cellular grade of body organisation था, tissue grade of body organisation था, तो इनके यहाँ ऑर्गन तो बना नहीं होगा। कई बच्चे इसी को रट रहे होते हैं बैठ। तो डाइजेस्टिव ट्यूब के हिसाब से बात करें तो हम देखते हैं दो तरह के डाइजेस्टिव ट्यूब पाए जाते हैं। अभी हम यहां नहीं आएंगे, अभी हम दो तरह के जो डाइजेस्टिव ट्यूब पाए जाते हैं उसी का जिक्र करेंगे। डाइजेस्टिव ट्यूब, नाम में ही सब कुछ लिखा है, डाइजेस्टिव ट्यूब। पहली बात याद रखें कि डाइजेस्टिव ट्यूब क्या है, एक ऑर्गन है। डाइजेस्टिव ट्यूब क्या है भैया, एक ऑर्गन है। अब हमारे यहाँ कोई ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, इस नाम से यही पता चल रहा है, जहां पे डाइजेशन हो रहा होगा, यही तो बात पता चल रहा हमको जी, यही बात पता चल रहा है कि एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है जहां पे डाइजेशन परफॉर्म कर रहे होंगे। तो डाइजेस्टिव ट्यूब जो है दो तरह का होता है, एक को बोलते हैं इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब, क्या बोलते हैं, इनकम्प्लीट, और एक को बोलते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब। एक को बोलते हैं इनकम्प्लीट और दूसरे को बोलते हैं क्या, कंप्लीट। दोनों का डिफरेंस समझ लेंगे कि कंप्लीट क्या होता है और इनकम्प्लीट क्या होता है। इनकम्प्लीट हम तभी बोलते हैं जो चीज कंप्लीट ना बना हो, अधूरा हो। ट्यूब कैसे अधूरा हो सकता है, तो हम बोलते हैं कि यहां जहां जो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब होता है उसमें बस एक ही ओपनिंग पाई जाती है, एक ही तरफ वो खुला होता है, कंप्लीट ट्यूब नहीं बन पाता। तो यहां एक ही जो ओपनिंग है वो दोनों की तरह काम करती है, माउथ की तरह भी और एनस की तरह भी। माउथ की तरह भी काम करती है और एनस की तरह भी काम करती है। और ऐसा इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब जहां पाया जाता है वहां हम बोलते हैं कि ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है। क्या बोलते हैं, blind sac, blind sac body plan.
अब हमारे यहाँ डाइजेस्टिव ट्यूब क्या था भैया? तो हमारे यहाँ डाइजेस्टिव ट्यूब एक अंग है, ऑर्गन है। तो incomplete type of digestive tube यानी ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान देखा गया कि हमारे यहाँ Platyhelminthes में ऑर्गन बनने की शुरुआत हुई और यहाँ इनकम्प्लीट टाइप का डाइजेस्टिव ट्यूब बना, ठीक है, किसमें? Platyhelminthes में, Platyhelminthes में। ये सारी बातें आपको बहुत हेल्प करेंगी जब भी आप एग्जाम्पल्स रट रहे होंगे तब। इसलिए हम समझा रहे हैं कि पहले इस बात को समझ लीजिए, क्योंकि एक क्वेश्चन तो आपका यहीं से आना है, दो ही तीन क्वेश्चन बनते हैं जो एक पार्ट में आज एक क्वेश्चन आ ही जाएगा, या हो सकता हो कि जितने क्वेश्चन आते हैं सब इसी पार्ट से आ जाए। फिर दूसरा हम बोल रहे हैं कंप्लीट। कंप्लीट का मतलब क्या होता है? यानी पूरा बन चुका है ट्यूब और दोनों ट्यूब में, यानी ट्यूब में दो ओपनिंग बन गई होगी, इसमें एक ओपनिंग माउथ की तरह काम कर रही है और दूसरी ओपनिंग जो है किसकी तरह काम कर रही है? तो दूसरी ओपनिंग काम कर रही है एनस की तरह। दूसरी ओपनिंग काम कर रही है किसकी तरह? एनस की तरह काम कर रही है। और यहां काम क्या हो रहा है इस ट्यूब में? डाइजेशन का। तो किसी ऑर्गेनिज्म का होगा ट्यूब, मान लीजिए ऐसा होगा कोई ऑर्गेनिज्म जहां एलिमेंट्री कैनाल बन गई है, तो अगर इसे काट के देखें तो लगेगा एक ट्यूब में एक ट्यूब रखी हुई है, यानी हमें ही कोई काट दे तो बॉडी गोल है, और इस तरह काटेंगे तो लगेगा कि एक सिलेंडर में एक और सिलेंडर डाला गया था जो हमारा एलिमेंट्री कैनाल है। तो ऐसा बॉडी प्लान जहां होता है हम बोलते हैं tube within tube body plan, tube within tube body plan, tube within tube body plan बोलते हैं। और ऐसा tube within tube body plan पाया कहां जाता है? ऐसा tube within tube body plan पाया कहां से जाता है? तो phylum एस्केहेलमिन्थीस से लेके phylum Chordata तक के जो मेंबर होते हैं, phylum Chordata तक के जो मेंबर होते हैं, वहां tube within tube body plan पाया जाता है। अब हम कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा इसको और आगे ले चलें। जैसे हम कंप्लीट की ही बात कर लें तो हमने बोला कि कंप्लीट में अगर हम देखेंगे, कंप्लीट की बात करें तो हम कंप्लीट की बात जब करते हैं तो हमने देखा कि यहां माउथ और एनस दोनों अलग-अलग हैं। कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब में माउथ और एनस क्या है, दोनों अलग-अलग हैं। तो हमने देखा कि दो बंटवारा हुआ, एक को बोला गया प्रोटोस्टोमेट, प्रोटोस्टोमेट, और एक को बोला गया क्या, ड्यूटेरोस्टोमेट, ड्यूटेरोस्टोमेट।
अब प्रोटोस्टोमेट क्या होते हैं? ऐसे ऑर्गेनिज्म जैसे दोनों चीजें हैं, माउथ भी बना है, एनस भी बना है, लेकिन पहले कौन बना है? तो अगर माउथ पहले बना है, if mouth form first, mouth form first, अगर माउथ पहले बना है तो हम प्रोटोस्टोमेट बोलते हैं। और अगर एनस पहले बना है, if anus form first, anus form first, तो हम बोलते हैं ड्यूटेरोस्टोमेट। अब प्रोटोस्टोमेट कौन-कौन से होते हैं? तो प्रोटोस्टोमेट की बात करेंगे हम तो एस्केहेलमिन्थीज, Annelida, नहीं, Annelida, Arthropoda, Mollusca, ये जो तीन ग्रुप के मेंबर होते हैं प्रोटोस्टोमेट होते हैं। और इकाइनोडर्मेटा से लेके और Chordata तक, इकाइनो से लेके और Chordata तक के जो मेंबर होते हैं वो ड्यूट्रोस्टोमेट होते हैं। प्रोटो और ड्यूट्रो हम क्यों करें, किसमें क्या पहले बना। तो ये हमारे यहाँ क्या हो गया, ये हमारे यहाँ बॉडी प्लान की बात हो गई, कंप्लीट था इनकम्प्लीट था हमने देख ली। फिर हम बात करते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम के हिसाब से। जैसा कि हमने पढ़ा है पहले ही कि हमारे यहाँ सर्कुलेटरी सिस्टम दो प्रकार का होता है, ओपन टाइप का और क्लोज टाइप का। ओपन टाइप के सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या होता है कि यहाँ पे हार्ट पाया जाए लेकिन ब्लड वेसल्स नहीं पाई जाती। क्या होता है, ब्लड वेसल्स नहीं पाई जाती हैं, यानी ब्लड सेल्स के अराउंड प्रेजेंट होता है और इस कंडीशन को हम हीमोलिम्फ बोलते हैं, जैसा कि हम Arthropoda में पढ़ेंगे। ठीक है, हीमोलिम्फ पाया जाता है, हम बोलते हैं कि हीमोलिम्फ है। लिम्फ हम किसे बोलते हैं, तो जो टिश्यू फ्लूइड है उसे लिम्फ बोलते हैं। तो टिश्यू फ्लूइड के जगह पे क्या प्रेजेंट होता है, या ब्लड प्रेजेंट होता है, इसलिए वहाँ हीमोलिम्फ बोल रहे होते हैं। और जब हम क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं तो यहाँ देखते हैं हार्ट भी होता है और ब्लड फ्लो होता है inside the vessels, directly cell के कांटेक्ट में ब्लड नहीं होता है। तो एक इस तरह से हम डिवाइड करते हैं on the basis of circulatory system कि हमारे यहाँ दो तरह का सर्कुलेशन जो है वो पाया जाता है। ठीक है, अब हम सिमिट्री की बात करते हैं। तो पहले तो हम जानेंगे सिमिट्री क्या होती है। पहले हम जानेंगे कि सिमिट्री क्या होती है। If any plane is possible to divide the organism in two equal half, यानी ऐसा कोई प्लान, प्लेन पॉसिबल है किसी ऑर्गेनिज्म से अगर गुजारा जाए तो उसको दो बराबर हिस्सों में बांट दे तो हम बोलते हैं कि ऑर्गेनिज्म सिमेट्रिकल है। ऑर्गेनिज्म क्या है, सिमेट्रिकल है। तो दो ही कंडीशन हो सकती है कि या तो उसे दो बराबर हिस्सों में बांट सकते हैं या तो नहीं बांट सकते हैं।
तो जहाँ पे नहीं बांट सकते हैं उसे हम बोलते हैं एसिमेट्रिकल, और जहाँ बांट सकते हैं वहाँ बोलते हैं सिमेट्रिकल। यानी अगर हम बोलते हैं कि कोई ऑर्गेनिज्म एसिमेट्रिकल है, means there is no plane, no plane is possible to divide the organism in two equal half and that organism is asymmetrical. अगर हम बोलते हैं तो no body plane is possible to divide the organism in two equal half. इसका एग्जांपल अगर हम देखें तो हम बोलते हैं कि एसिमेट्रिकल का एग्जांपल जो होता है most of the Porifera, most बोल रहे मोस्ट ऑफ द Porifera, सारे नहीं क्योंकि दो बेवफा यार हैं, एक Leucosolenia, Leucosolenia and Sycon. Leucosolenia and Sycon belongs करते हैं phylum Porifera से, लेकिन इनके पास ये सिमेट्रिकल नहीं होते हैं, सिमेट्री शो करते हैं। अभी देखेंगे कहां पे, क्योंकि ये सवाल है कई बार पूछा गया। फिर हम बात करें जो हमारे यहाँ Mollusca होते हैं, जो हमारे यहाँ Mollusca के मेंबर होते हैं, इनिशियली इनके पास क्या होता है, बाइरेडियल सिमेट्री हो जाता है, लेकिन बाद में एसिमेट्रिकल हो जाते हैं due to torsion, due to टेरिजन। यानी एडल्ट Mollusca जो होते हैं, एडल्ट मोलस्क जो होते हैं, टोरिजन की वजह से एसिमेट्रिकल हो जाते हैं। तो चलिए, तो एसिमेट्रिकल हो गए जिनके बॉडी को हम दो बराबर भागों में बांट ही नहीं सकते थे। दूसरा हमारे पास होते हैं सिमेट्रिकल, यानी अगर हम सिमेट्रिकल बोल रहे हैं means we are able to divide the organism in two equal half. हम कैपेबल हैं कि ऑर्गेनिज्म को दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। तो जो सिमेट्रिकल है वो सिमेट्री कितने प्रकार की पाई जाती है इसकी बात कर लें तो हम सिमेट्रिकल को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, आपके बुक में थोड़ी सी बातें गलत हैं तो अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सुधार लीजिएगा। सिमेट्री की बात करें तो हमारे यहाँ सिमेट्री बेसिकली बुक में हमारे तीन तरह का जिक्र किया गया है, लेकिन हम चार तरह की बताएंगे थोड़ा सा आपका कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी के लिए। एक होता है स्फेरिकल सिमेट्री, स्फेरिकल सिमेट्री, एक होता है रेडियल सिमेट्री, एक होता है बाई रेडियल सिमेट्री और एक होता है बाईलेटरल सिमेट्री। इतने तरह की सिमेट्री पाई जाती है। अब डिपेंड करता है कि हम ऑर्गेनिज्म को डिवाइड तो कर ले रहे हैं, लेकिन डिवीजन का प्लेन क्या है, किस प्लेन में डिवाइड कर पा रहे हैं, इसके हिसाब से हम चार तरह की सिमेट्री देखते हैं। बुक में तीन तरह का जिक्र है। तो पहला हम जानते हैं स्फेरिकल सिमेट्री क्या होता है। पहला हम जानने की कोशिश करेंगे कि स्फेरिकल सिमेट्री क्या होता है और रेडियल सिमेट्री से कैसे अलग है। स्फेरिकल सिमेट्री की बात करेंगे।
एनी प्लेन जो, जो आपके यहाँ रेडियल सिमेट्री में लिखा है आपने, वही स्फेरिकल सिमेट्री का डिफिनीशन है। If any plane passes through the centre and can divide the organism into equal half, centre से होके गुजरने वाला कोई प्लेन अगर किसी ऑर्गेनिज्म को दो बराबर हिस्सों में बांट दे तो हम बोलते हैं कि उस ऑर्गेनिज्म में क्या पाया जाता है, स्फेरिकल सिमेट्री पाई जाती है। ये किस कैसे भी हो सकता है, हम अपन अपने घर पे नींबू लाके ऐसे काटें, ऐसे काटें, ऐसे काटें, लेकिन हम काबिल हैं कि दो बराबर भागों में काट लें, तो that is called spherical symmetry, चाहे जैसे भी काट लें, स्फेरिकल सिमेट्री इसे कहते हैं। Any plane passes through the center and can divide the organism in two equal half and that is known as spherical symmetry. Clear है? यस। तो रेडियल सिमेट्री क्या होता है सर? आप तो बोल रहे हैं कि गलत दिया बुक में। अब ध्यान जरूर दीजिएगा, जब बुक पढ़िए तो इस बात को जरूर ध्यान दीजिए। Any plane passes through the centre, सही बात है, and can divide the organism in two equal half, ये भी बात सही है, but it must involve top to bottom, यानी टॉप टू बॉटम इन्वॉल्व होना चाहिए। इसमें ये टॉप टू बॉटम नहीं है, ये टॉप टू बॉटम नहीं है, ये भी टॉप टू बॉटम नहीं है, ये टॉप टू बॉटम है, सेंटर से होके गुजर रहा है, दैट्स वाई स्फेरिकल सिमेट्री हम बोल सकते हैं, लेकिन must involve top to bottom, तब रेडियल सिमेट्री बोलेंगे। क्लियर है? Any plane passes through the centre and can divide the organism in two equal half, but it must involve top to bottom and that is known as radial symmetry. Hydra में प्रूफ कर देते हैं। हाइड्रा हम ऐसे बना ले भैया, तो क्या अगर हम कोई प्लेन ऐसे सेंटर से होकर गुजार दे तो इक्वल पार्ट में कट जाएगा? नहीं। कट जाएगा? नहीं। तो हम गुजारते हैं प्लेन तो ऐसे गुजारते हैं ना, टॉप टू बॉटम, इसलिए हम बोलते हैं कि सिलेंट्रेट में रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। और हम ये भी बोलते हैं, डिफाइन करते हैं हायर क्लासेस में, आप पढ़िएगा अच्छे से तो देखिएगा कि all radial symmetry is spherical symmetry, but all spherical symmetry is not radial symmetry. ठीक है, इस बात जरूर ध्यान दीजिएगा। तो रेडियल सिमेट्री हम पढ़ते हैं हमारे यहाँ कहाँ, सिलेंट्रेटा में। और Porifera के जो दो बेवफा यार थे, यानी ल्यूकोसिलिनिया और साइकॉन में, और इकाइनोडर्मेटा में। इकाइनोडर्मेटा जो एडल्ट, अ, एम्ब्रियोनिक स्टेज होता है वहां पे क्या शो करते हैं, बाइलेटरल सिमेट्री शो करते हैं, बा-, बाद में रेडियल सिमेट्री शो करने लगते हैं। अब बोलोगे कि सर बाई रेडियल सिमेट्री क्या होता है, चलिए बता दीजिए। बाई रेडियल, Any plane passes through the center and must divide the organism in two equal half, ठीक है, चलिए पढ़ा है। बाई रेडियल यानी दो रेडियल प्लेन पॉसिबल हो। जी समझिएगा बात क्या कह रहा है। If more than one radial plane is possible, एक से ज्यादा अगर रेडियल प्लेन पॉसिबल है तो हम उसे बोलते हैं बाई रेडियल सिमेट्री। जैसे आपने देखा होगा टीनोफोरा में ऐसे भी काट सकते हैं, लेकिन सब में टॉप टू बॉटम इन्वॉल्व है, ऐसे भी काट सकते हैं, किसी में बीच से नहीं काटा है तरबूज को, ऐसे भी इन्वॉल्व, ऐसे ऐसे। तो देखिए if more than one radial plane is possible that is biradial symmetry. Clear है? टीनोफोरा, टीनोफोरा। अब आया bilateral symmetry. Any plane passes through body and can divide the organism. तो एनी प्लेन कौन सा plane? Sagittal plane. Sagittal plane कहते हैं क्योंकि दो पेराइटल बोन आती हैं, फ्यूज होती हैं, जो सूचर बनता है उसे सेजाइटल सूचर कहते हैं, इसलिए इस प्लेन को सेजाइटल प्लेन बोलते हैं। सेजाइटल प्लेन से अगर कोई हम क्रॉस लगाएँ और हमारे बॉडी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे तो हम बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्री। तो हम क्या बोलते हैं भैया? Bilateral symmetry. अरे ये तो खुद ही डैमेज बन रहा है बेचारा, सॉरी। तब हम बोलते हैं क्या? बाई बाइलेटरल सिमेट्री। प्लेन होना चाहिए कौन सा? सेजाइटल प्लेन होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे हम radial symmetry, here body can be divided into two equal halves by any plane along central axis, but it must involve top to bottom. Some Porifera, Cnidarians, Ctenophora, ऐसा दिया हुआ, Echinodermata adult. Bilateral symmetry में here body can be divided into two right and left halves in only one plane, ठीक है। तो मतलब आपको समझ में आ गया होगा। अगर हम बात कर रहे हैं कि जो भी सिमेट्री की, सिमेट्री की बात करें, पहले सरफेस जरूर समझ लीजिएगा। इस सरफेस को हम डॉर्सल सरफेस कहते हैं, इसे वेंट्रल सरफेस, आगे वाले को इंटीरियर और पीछे वाले को पोस्टीरियर सरफेस बोलते हैं, जरूर याद रहे। फिर बात करते हैं जर्माइनल लेयर की। जर्माइनल लेयर की बात करेंगे तो आपको पता होगा कि एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है। इस दौरान बहुत सारे सेल स्टेजेज आती हैं, दो सेल से एक सेल से दो सेल, दो से चार सेल, चार से आठ सेल, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, चौसठ, ऐसे बनते जाते हैं सेल्स। और सेल्स बनते जाते हैं तो अरेंज हो जाते हैं।
हम नाम देते हैं मारुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला, ठीक है, ऐसे हम नाम दे रहे होते हैं और नंबर ऑफ सेल्स बढ़ते चले जाते हैं। तो हम देखते हैं कि नंबर ऑफ सेल्स जो बढ़ते चले जाते हैं इनका अरेंजमेंट हो जाता है शुरू में, ठीक है, अरेंजमेंट हो जाता है। जो बाहर की तरफ सेल्स अरेंज होती है तो हम बोलते हैं एक्टोडर्म की सेल्स, जो बीच में अरेंज होती है हम बोलते हैं ये मेसोडर्म की सेल्स हैं, और जो अंदर की तरफ अरेंज होती है हम बोलते हैं क्या, ये एंडोडर्म की सेल्स है। अब किसी भी ऑर्गेनिज्म के डेवलपमेंट में कितने जर्म लेयर की सेल्स इन्वॉल्व होती हैं, जैसे मान लीजिए कि हम बोल रहे हैं एक्टोडर्म की सेल्स है तो इन डेफिनेट सी बात है इन फ्यूचर वो कोई अंग बनाएगी, आर्गन बनाएगी, तो हम उसी अकॉर्डिंगली बोलते हैं कि एक्टोडर्मल इन ओरिजिन है या मीजोडर्मल इन ओरिजिन है या एंडोडर्मल इन ओरिजिन है। तो ऐसे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान तीन जर्म लेयर बनता है, कहीं कहीं पे दो जर्म लेयर ही बनता है, क्योंकि जो मीजोडर्म है वो डिफरेंशिएट नहीं हो पाता, वहाँ जिलेटिनस मास प्रेजेंट होता है जिसे कहते हैं मीजोग्लाया। यानी हम एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान देखें तो कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे भी होंगे जहाँ मीजोडर्म डिराइव्ड नहीं होगा, वहाँ जिलेटिनस मास पाया जाएगा जिसे कहेंगे मीजोग्लाया। तो जर्म लेयर कितनी हिस्सेदारी ले रही है, कौन-कौन सी जर्म लेयर का पार्टिसिपेशन है ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, इसके हिसाब से बात करें तो हमारे यहाँ दो तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक कहने का सीधा सा मतलब है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके जिनके एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में केवल दो जर्म लेयर पार्टिसिपेट कर रही हो, they are known as diploblastic. For example, for example तो Porifera सिलेंट्रेटा हमारे यहाँ डिप्लोब्लास्टिक होते हैं और टीनोफोरा। फिर ट्रिप्लोब्लास्टिक का जिक्र करेंगे तो तीनों जर्म लेयर जहाँ पार्टिसिपेट कर रही होगी वहाँ ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलेंगे, Platyhelminthes से लेके Chordata, ठीक है। तो हमारे यहाँ डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक का जिक्र होता है। तो डिप्लोब्लास्टिक में हमने बताया कि केवल कौन हिस्सेदारी लेता है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारे यहाँ जो मीजोडर्म है वो वेल डिफाइंड नहीं होता है, वहाँ जिलेटिनस मास पाया जाता है, इसे मीजोग्लिया कहते हैं। और ट्रिप्लोब्लास्टिक हम उसे कहते हैं जिसमें तीनों जर्म लेयर पार्टिसिपेट करती हैं, एक्टो, मेजो और एंडोडर्म, तीनों जर्म लेयर पार्टिसिपेट कर रही है, तो हम बोलते हैं क्या है कि ऑर्गेनिज्म ट्रिप्लोब्लास्टिक है। एग्जाम्पल के हिसाब से हमने बताया कि Porifera, सिलेंट्रेटा एंड टीनोफोरा, ये क्या होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात करेंगे तो Platyhelminthes से लेके Chordata तक जहाँ तक हम पढ़ेंगे सारे मेंबर्स क्या होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। और बार-बार इन लाइनों का रिपीटेशन है आपके यहाँ, देखिएगा जितने भी फाइलम्स पढ़ेंगे इन्हीं बातों का रिपीटेशन है। यहाँ पे दिखाया गया है कि यहाँ मीजोग्लाया जो है क्या है, देखिए मीजोग्लिया है, सेल्स डिफरेंशिएटेड नहीं है इसलिए हम डिप्लोब्लास्टिक बोल रहे हैं, ठीक है। Two germ layer, outer ectoderm और एंडोडर्म जो होते हैं, ठीक है, और between two germ layers undifferentiated jelly like layer is called mesoglea. तो दो ही जर्म लेयर पार्टिसिपेट करती है, इसलिए हम बोलते हैं कि Cnidaria और टीनोफोरा।
ट्रिप्लोब्लास्टिक में बोलते हैं कि हम तीनों जर्म लेयर पार्टिसिपेट करती हैं, आउटर एक्टोडर्म, मिडल मेसोडर्म और इनर एंडोडर्म। और इसको देखेंगे तो Platyhelminthes से Chordata तक के जो मेंबर होते हैं वो ट्रिप्लोब्लास्टिक इन नेचर होते हैं। फिर हम बात करेंगे किसके हिसाब से, सिलोम के हिसाब से, बॉडी कैविटी के हिसाब से। अब बॉडी कैविटी होती क्या है, पहले हम इसको डिफाइन कर लें, क्योंकि कुछ बातें हैं जो आप क्लियरली नहीं जान रहे होते हो। बॉडी कैविटी या सिलोम, बॉडी कैविटी या सिलोम जब हम बोलते हैं तो इसका मतलब क्या है? सिलोम अगर हम बोल रहे हैं तो सिलोम बनने की बेसिक दो कंडीशन है, याद रहे। सिलोम या बॉडी कैविटी बनने की बेसिक दो कंडीशन है। पहली कंडीशन ये है कि it must be formed by the mesoderm, it must be formed by the mesoderm, must be formed by the mesoderm, ये मेसोडर्म में बनी होनी चाहिए। और दूसरी बात क्या होनी चाहिए, it must be, must be surrounded by the mesoderm, surrounded by the mesoderm. बनी भी होनी चाहिए मेसोडर्म से और सराउंड भी होनी चाहिए मेसोडर्म से, बनी भी होनी चाहिए मेसोडर्म से, यानी any body cavity which is made up of या any coelom which is made up of mesoderm and must be surrounded by the mesoderm and that is known as coelom और बॉडी कैविटी। उसे एक सिलोम या बॉडी कैविटी कहेंगे। ये दो कंडीशन है, ये दोनों कंडीशन अगर जस्टिफाइड है तब सिलोम है, वरना नहीं। वरना क्या है भैया, नहीं है। एनसीईआरटी के लाइन की बात है, डायग्राम से निकाली हुई लाइन है, इसको जरूर समझिएगा। अब हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं, तो आपके यहाँ सिलोम के हिसाब से देखें तो तीन तरह के ऑर्गेनिज्म हैं, एसिलोमेट, स्यूडोसिलोमेट और सीलोमेट। तो जब हम बात करते हैं it is the cavity lined by the mesoderm, देखिए पहली बात सही होगी। It is seen between the body wall and gut wall. Coelom separate the muscles of gut and body wall. पहले सिलोम को समझ लेंगे। Based on the nature of coelom, animals having animals is are of three types, acoelomate, pseudocoelomate and coelomate. तीनों में डिफरेंस जरूर समझेंगे। जो हमारे यहाँ ए सिलोमेट होते हैं, देखिए यहाँ पे मेसोडर्म में कोई स्पेस आप एनसीईआरटी खोलिएगा तो नहीं दिखाई दे रहा होगा, जबकि हम बोलते हैं कि body cavity must be formed by, by the mesoderm and must be surrounded by the mesoderm, यानी there is no body cavity. Example Platyhelminthes होगा, खाली Platyhelminthes याद रखिए, क्योंकि भैया टीनोफोरा तक तो हम बोल रहे हैं मेसोडर्म होता ही नहीं, तो हम बात ही नहीं करेंगे, सिलोम का जिक्र ही नहीं होता। Platyhelminthes. स्यूडोसिलोम यानी फॉल्स सिलोम की बात हो रही है, यानी सही तरह का सिलोम नहीं है, क्योंकि सही तरह का सिलोम होने के लिए दो कंडीशन थी कि it must be formed by the mesoderm and must be surrounded by the mesoderm. यहां देखेंगे स्यूडोसिलोम में तो बना तो है मेसोडर्म में कैविटी, लेकिन सराउंड यानी घिर कहां से रहा है? अंदर से एक्टोडर्म घेर रहा है उसे और बाहर से, अंदर से एंडोडर्म घेर रहा है, बाहर से एक्टोडर्म। यानी एक कंडीशन तो है कि बॉडी, अ, जो मेसोडर्म है, जो बॉडी कैविटी है वो बना तो है मेसोडर्म से, लेकिन मेसोडर्म से सराउंड नहीं है, इसलिए इसे ट्रू बॉडी कैविटी नहीं बोल रहे, इसीलिए इसे स्यूडोसिलोम बोलते हैं। बहुत बार पूछा गया है, एस्केहेलमिन्थीज में पाया जाता है। हम बोलते हैं कि coelom in the form of pouches present होता है, ठीक है। फिर आता है भैया सिलोम, ट्रू सिलोम। तो हम देखते हैं कि यहां देखिए, यहां बॉडी कैविटी बनी हुई है, किसमें? मेसोडर्म के अंदर, मेसोडर्म के स्प्लिटिंग से बनी हुई है और मेसोडर्म से घिरी भी हुई है, अंदर भी मेसोडर्म है, बाहर भी मेसोडर्म है। ऐसे सिलोम को हम ट्रू सिलोम बोलते हैं। कहां पाया जाता है? तो भैया Annelida से लेके Chordata तक सारे मेंबर्स जो होते हैं वो सिलोमेट होते हैं। अब इस सिलोम भी दो तरह का होता है, याद रहे, सीजोसिलोम, सीजोसिलोम और एंटरोसिलोम। सीजोसिलोम और enterocoelom. When mesoderm, uh, when coelom is formed by the splitting of mesoderm, mesoderm split कर रही हो तो हम बोलते हैं सीजोसिलोमिक है। कौन कौन से? Annelida, Arthropoda और Mollusca. ये क्या होते हैं? सीजोसिलोमिक होते हैं। फिर हमारे यहाँ एंट्रोसिलोमेट, यही मेसोडर्म अगर हमारे यहाँ इंटेस्टाइन का है तो हम बोलते हैं इंटेरोसिलोमेट होते हैं, by the mesoderm of intestine, intestine. तो कहां पे पाया जाता है भैया? इकाइनोडर्मेटा से लेके Chordata तक। और एक बात इत्तेफाक की समझिएगा, जो इंटरोसिलोमेट होते हैं वही ड्यूटेरोस्टोमेट होते हैं, इन्हीं के यहाँ जो है एनस पहले बनता है। चलिए ये बात हो गई, सिलोम की बात हमने कर ली। इसका काम जान लें कि सिलोम का काम क्या होता है। सिलोम का काम होता है it accommodates the visceral organs. Coelomic fluid reduces the friction between the visceral organs and it acts as the shock absorber. क्योंकि बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में प्रेजेंट होता है, तो इतने सारे इसके फंक्शन भी होते हैं। अब बात हो रही है मेटामेरिज्म की। मेटामेरिज्म क्या होता है? मेटामेरिज्म मतलब होता है सेगमेंटेशन। बॉडी में सेगमेंट का पाया जाना। जैसे केंचुआ देखते होंगे तो लगता होगा कि ऐसे ऐसे सेगमेंट पाए जा रहे हैं। तो अगर किसी ऑर्गेनिज्म में सेगमेंट्स जो हैं बाहरी और अंदर दोनों तरफ से सेगमेंट पाए जा रहे हैं तो हम बोलते हैं कि ट्रू मेटामेरिज्म पाया जाता है। क्या पाया जाता है? ट्रू मेटामेरिज्म पाया जाता है। तो अगर नहीं पूरा, या तो बाहर ही हो या तो अंदर ही, तो हम बोलते हैं स्यूडो सेगमेंटेशन पाया जाता है। It is the phenomena in which the body or organs is externally and internally divided into repeated segment that is called metamers. For example, हम एनेलिड्स में देखते हैं और आर्थ्रोपोड्स में देखते हैं, इनके बॉडी में सेगमेंट्स पाई जाती हैं।
फिर एक टर्म आएगा हमारे यहाँ नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड के बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं, नोटोकॉर्ड के बारे में थोड़ा बना लेते हैं। जैसे हम मान लीजिए कि हमने एक ऑर्गेनिज्म बना लिया, ऐसे क्या बना लिया, एक ऑर्गेनिज्म बना लिया। तो ऑर्गेनिज्म बना लिया जब, तो हमने बताया कि नोटोकॉर्ड एक संरचना है भैया जो सॉलिड होता है नेचर में, रॉड शेप्ड होता है। क्या होता है? सॉलिड। ऐसे एक स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ऐसे क्या कर रहे हैं, एक स्ट्रक्चर बना रहे हैं। ऐसे क्या किया हमने, एक स्ट्रक्चर बनाया। ऐसे क्या किया, एक स्ट्रक्चर बनाया। और बनाया तो हम इसे स्ट्रक्चर को बोल रहे हैं क्या, नोटोकॉर्ड। क्या बोल रहे हैं, नोटोकॉर्ड बोल रहे हैं। अब ये नोटोकॉर्ड है क्या? नोटोकॉर्ड कोई ऐसा एक स्ट्रक्चर है जो सॉलिड होता है, solid rod shaped mesodermal in origin, mesodermal in origin and present dorsal to the body, dorsal to body surface. कोई ऐसा सॉलिड रॉड शेप का स्ट्रक्चर जो मीजोडर्म से बना है और बॉडी के डॉर्सल सरफेस पे है, तो हम उसे नाम दे रहे हैं नोटोकॉर्ड। अगर ऐसा स्ट्रक्चर किसी ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है या नहीं पाया जाता है, इसके हिसाब से ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया गया। फॉर एग्जाम्पल हम बोल रहे हैं कि हमारे यहाँ नोटोकॉर्ड की बात करें, it is mesodermally derived supporting rod formed on the dorsal side during the embryonic development of some animals. यहाँ दिख रहा होगा एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान कुछ animals में सॉलिड रॉड शेप का एक मीजोडर्मली डिराइव्ड क्या होता है, स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, जिसे हम बोलते हैं नोटोकॉर्ड। और इस नोटोकॉर्ड के प्रेजेंस या एब्सेंस के बेसिस पे हम animals को दो हिस्सों में बांटते हैं। अगर नोटोकॉर्ड है तो हम बोलते हैं एक Chordata है, अगर नोटोकॉर्ड नहीं है तो हम बोलते हैं नॉन Chordata है। तो animals with notochord are called chordates and animals without notochord are called non chordates. तो हम कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट बोलते हैं, ठीक है, कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट बोलते हैं। These are the various basics जहां पे हमने शुरुआत की थी बताने की कि हमारे यहाँ animals को किन किन बेसिक्स पे क्लासिफाई किया गया है। तो हमने क्या पढ़ लिया, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पढ़ लिया, जर्म लेयर भी पढ़ लिया, डाइजेस्टिव ट्यूब भी देख लिया, बॉडी सेगमेंटेशन भी देख ली, सिमेट्री भी देख ली, सर्कुलेशन भी देख ली और नोटोकॉर्ड भी देख लिया। इन बेसिक्स पे हमने ऑर्गेनिज्म को क्या किया है, क्लासीफाई किया गया है, क्लासीफाई किया है from most common to the least common.
तो अगला जब लेक्चर लेंगे तो हम उसमें कुछ जो हमारे पास जो फाइलम्स है, अब धीरे धीरे करके इन्हीं बेसिक्स को रिपीट किया गया है। आप अगर बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन वाला पार्ट बेहतर तरीके से पढ़ लिए तो आपका आगे वाला आने वाला जो फाइलम्स होंगे उन सारे में रिपीटेशन इसी बात का दिखाया जाएगा, इन्हीं कैरेक्टरिस्टिक का रिपीटेशन आपको दिखाया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप इतना पढ़ के जरूर आएंगे या पढ़ लेंगे अगर आप, तो आप दो लेक्चर में ही आप animal kingdom के मास्टर हो जाएंगे, आप जान जाएंगे कि कैसे हमें पढ़ना है, कैसे याद करना है। तब तक के लिए thank you, bye bye, tata, take care, धन्यवाद।